नमस्कार, The News15 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ तनुज दीक्षित। Bihar में जहरीली शराब का जो सिलसिला है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। जहरीली शराब ने अब तक 30 से ज्यादा लोगों की जान ले ली है, 50 से ज्यादा लोग अस्पताल में भर्ती हैं। कई ऐसे मरीज हैं जिनकी आंखों की रोशनी चली गई है, तो किसी को उल्टी और यहाँ पर छाती में दर्द की शिकायत वो यहाँ पर बता रहे हैं। मामला बहुत गंभीर है और सरकार शायद इस मामले में सतर्क दिखाई नहीं दे रही है। दरअसल देखिए, जब शराब का जिक्र होता है तो Bihar का जिक्र भी सबसे पहले होता है, क्योंकि Bihar वो राज्य है जहां पर शराबबंदी है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ ऐसे नमूने हैं जो चोरी छिपे से शराब बेचते हैं और शराब नहीं, जहरीली शराब बेचते हैं। कच्ची शराब में ज़्यादा नशे की क्वांटिटी मिला दी जाती है और उसी से वो बन जाती है जहरीली शराब। प्रशासन की वाकई में देखिए इस मामले में कमी है कि आपके राज्य के अंदर शराबबंदी है, शराबबंदी के बावजूद आपके राज्य में शराब मिल रही है। चलिए ठीक है, इस बात को भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, हर राज्य में शराब मिलती है, लेकिन जहर-, जहरीली शराब मिल रही है जिसे पीकर लोग सीधे भगवान के पास जा रहे हैं, उनकी मौत हो रही है। Bihar के एक गांव के अंदर अब तक 20 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। उस गांव का मंजर यह है कि हर घर में मातम छाया हुआ है, हर घर से दो लाश या एक लाश निकलती दिखाई दे रही है। मीडिया पहुंच रही है, मीडिया भी परेशान है कि आखिरकार Bihar के अंदर ये जहरीली शराब का जो सिलसिला है ये कब रुकेगा। और अब जहरीली शराब को लेकर नीतीश सरकार को पूरा विपक्ष जो है घेरता नजर आ रहा है। और नीतीश सरकार के जो नेता हैं वो क्या कह रहे हैं, जीतन राम मांझी का एक बड़ा बयान सामने आया है। वो कह रहे हैं कि 13 से 14 करोड़ की जनता, जनसंख्या Bihar के अंदर रहती है। इस तरह की घटना अगर हो भी गई है तो कोई बात नहीं, हर राज्य में इस तरह की घटना होती रहती है। वो ये कह रहे हैं, मतलब उनके लिए ये घटना कोई बहुत बड़ी घटना नहीं। Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी इस मामले में नीतीश सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं और इसमें सरकार की विफलता बता रहे हैं, खूब सरकार पर भड़के। लेकिन अब इस मामले में एंट्री हो गई है उत्तर प्रदेश की नगीना सीट से मौजूदा सांसद चंद्रशेखर आजाद की। चंद्रशेखर आजाद ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए नीतीश सरकार को घेरा है। चंद्रशेखर आजाद ने लिखा है, Bihar के कई जिलों में जहरीली शराब पीने से 36 से ज्यादा लोगों की मृत्यु, 7 लोगों की आंखों की रोशनी चले जाने और 40 लोगों की हालत गंभीर होने की घटना अत्यंत पीड़ादायक है। मेरी संवेदनाएं सभी पीड़ितों के साथ हैं और मैं प्रकृति से प्रार्थना करता हूं कि मृतकों के परिजनों को इस असीम दुख को सहने की शक्ति प्रदान करें और जिनकी हालत गंभीर है वे शीघ्र स्वस्थ हों। यह हृदय विदारक घटना मुख्यमंत्री जी Nitish Kumar की कथित शराबबंदी नीति पर बड़ा सवाल खड़ा करती है। यहाँ पर उन्होंने नीतीश सरकार को घेरा है आगे वो कह रहे हैं, जिस प्रकार से राज्य में बार बार ऐसी घटनाएं हो रही हैं, ये साफ दर्शाता है कि शराब माफिया और सरकार के गठजोड़ से बने डबल इंजन के कारण शराबबंदी का क्रियान्वयन पूरी तरह से असफल रहा है। देखिए, चंद्रशेखर आजाद यहाँ पर जो कह रहे हैं वो गलत नहीं कह रहे। आखिरकार शराबबंदी जब है आपके राज्य में तो आखिरकार ये शराब आ कहाँ से रही है? और शराब भी अगर आ रही है तो जहरीली शराब कहाँ से आ रही है? जहरीली शराब का जो सिलसिला है आखिरकार कब तक, कब रुकेगा? इससे बेहतर है तो क्या आप शराबबंदी हटा दें। कम से कम जो शराब, जहरीली शराब आपके राज्य में बिक रही है, लोगों की जान जा रही है, वो जानी तो बंद होगी। आखिरकार प्रशासन इस मामले में कब सतर्क होगा? आखिरकार प्रशासन इस मा, मामले में कब पूरी तहकीकात करेगा और पूरी तरह से कब जहरीली शराब पर रोक लगाएगा? क्योंकि देखिए, ये कोई पहली बार नहीं आया। मैं पत्रकारिता कई कई समय से कर रहा हूं और मैंने जब पत्रकारिता की शुरुआत करी थी, मैं ये सिलसिला तब से सुन रहा हूं कि Bihar के अंदर शराबबंदी है लेकिन जहरीली शराब मिलती है। आप शराब नहीं ले सकते लेकिन आप जहरीली शराब ले सकते हो। उसे पियो और रात में सो जाओ, सुबह आपको सूरज देखने को नहीं मिलेगा। और Bihar का जो प्रशासन है इस मामले में शांत है। नीतीश सरकार को इस मामले में एक्शन लेना चाहिए। मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर बड़े सवाल खड़े होते हैं। वही सवाल खड़े करे हैं चंद्रशेखर आजाद ने, वही सवाल खड़े करे हैं तेजस्वी यादव ने। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार नीतीश सरकार इस मामले में क्या कड़ा एक्शन लेती नजर आती है। आपकी इस मामले पर क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं तनुज दीक्षित आपसे फिर मुलाकात करूंगा। अभी के लिए मुझे विदा दें।